जैमात अदी मित्रो मेरा नाम पंडीत प्रकाज्योजी स्वागत है मेरे यूट्यूब फेसबुक चैनल एस्ट्वाज में मित्रो आज हम चचा करने विर्गो यानि कन्या राजी के मंतली राची फलकी यानि मही का महीना कन्या राची का कैसा रहेगा कैसी रहेगी दनकी करेंगे और बारा साल बाद ब्रस्पती का ट्रांजेट ब्रशब राशी में होने जा रहा है और कन्या राशी से नवम में यह ट्रांजिट होने दिया रहा है यह पूरा एक साल ब्रस्पती देव कन्या राशी को माला माल करने वाले हैं इसलिए जो यह ट्रांजिट हो रहा है नववम आओं में जो ब्रस्पति आपके नववम भाओं में आ रहे हैं सभी कन्याराशी को इनको प्रणाम करना चीए हाद जोड़ के इनको प्रणाम करें इनका अभिवादन करें क्योंकि ये जो ब्रस्पति हैं आपका कल्यान करने वाले हैं नवम में जो ब्रस्पति है शास्त्र में लिखा है नवमे गोचरे जीवा विजे सिद्धी दायका यानि नवम में जब भी ब्रस्पति आते हैं तो पावार का दुरूतबा बढ़ा देता यह दिया आप कला के सेक्टर में आप मेडिकल सेक्टर में आप वकील डॉक्टर है त आपके लिए लाबदायक है और जो जनरल लोग हैं जो कोड के चेरी में फसे हैं जिनका सरकारी के कोई मामला पेंडिंग चल रहा है उनके लिए बड़े कि लाब्दायक है यानि कि कोड के जो सरकारी पेंडिंग में आपका फैसला यही कराने वाले नवम में जब भी ब्रस्पती बैटते हैं तो कहीं ना कहीं न्यायाधीस हो जाते हैं तो आपके न्याय अधीश हैं इनको प्रणाम जरू कीजिएगा चलिए और ज़्यादा जानकारी के लिए अगर आपको जानना है कि ये जो ब्रसपती कैसा ट्रांजिट रहेगा तो उसके लिए आपको कुंडली दिखानी पड़ेगी और जो पुराने जजमान एक खास कर जो हमसे पहले कुंडली दिखा चुके हैं कन्या राशी वाले या उपाए ले चुके हैं उनको मैं कहना चाता हूं एक बार अपनी कुंडली दिखा के एक बार देख लीजिए ट्रांजिट आपके लिए कितना शुब है बारा साल बाद मोका आया है तो आपको जरू दिखाना चैना साल देख youtube मई की कंडली केतू जी आपके लगन भाहों में बैटे है चंद्रमाठ थोड़े छीन होके पंचंव में बैटे है और मंगल ब और राहु बैटे हैं सूरिये उचके बैटे हैं अश्टम भाव में शुक्र के साथ में और गुरु तो नववं भाव में एक मही को आये हैं चलिए सबसे पहले हम स्वास्थ के बारे में बात करते हैं कहा जाता है ना जान है तो जहान है तो कन्या राशी का माई का स्वास्ते दो बागों में बटेगा एक तारिक से 13 माई तक भई इस्ततिया बहुत अच्छी नहीं है कई ना कई आपकी राशी का बुध अंगारक दूश में फसा है यानि मंगल बुध और राहू की यूती बहुत अच्छी नहीं है 13 माई तक तो 13 तेरा मई तक पैर में अचानक चोट लग सकती है किसी से बड़ा तगड़ा लड़ाई वाद विवाद जगड़ा हो सकता है जगड़ा इतना बढ़ सकता है कि पुलिस स्टेशन थाने के चक्कर भी लगाने पड़े इसलिए आपको क्रोध पे नियंतरन रखना है तेरा मई तक याद रखिएगा किसी भी प्रकार से आपको उलजना नहीं है किसी वाद विवाद नहीं है भारी पड़ सकता है चौदा तारिक से और 31 मई के बीच में यहां बुद्ध और राओ की यूद्धी तूट जाएगी बुद्ध दे मेश राशी में चले जाएंगे आपके अस्टमबाओं में चले जाएंगे यहां से हेल्थ ठीक है और यहां से चीज़े नॉर्मल हो रही है धन की बारे में बात करें धन की स्टती तो मई के महिने में यानि की पूरे मई में दो बड़े धनलाब कन्याराशी को हो सकते हैं पहला सरकारी रुका हुआ धन आपको मिल सकता है माता पिता से कोई धनलाब कोई गेफ्ट आपको मिल सकता है दूसरा एक्स्ट्रा इंकम के योग है किसी जान पिचान के द्वारा आपको एक्स्ट्रा इंकम की योग बनते हैं और मई के महिने में अचानक कोई बड़ी डील भी हो सकती तो financially कन्या राची के लिए मई का महिना लाबदायक है परिवार भाव के बारे में बात करें family भाव की तो गुरू जो है परिवार भाव के स्वामी गुरू है गुरू नववम भाव में बैठे हैं तो कहीं ना कहीं परिवार के अंदर जो बड़े फैमिली मेंबर है जो सदस हैं आपके घर में उनमें से किसी का पद प्रोमोशन की सूचना आपको मई में प्राप्त होगी साती साथ उनी फैमिली मेंबर में से किसी के इस्थान परिवर्तन की सूचना भी आपको मई में ही प्राप्त होगी मई का मईना फैमिली के लिए बड़ी सारे सोगाते वाले खुशकबरी लाने वाला मई का मईना रहेगा और साती साथ परिवार के साथ में तीर्त यात्रा मंदर के दर्शन के योग बन रहे हैं तो कुल मिलाके परिवार के लिए तो बड़ा एनर्जेटिक मही का महिना रहने वाला है अब बात कर लेते हैं उन लोगों की जो कन्या राशी वाले जिनकी संताने हैं च्छोटी है चैबड़ी है तो यहां पर पंचम भाव में चंद्रमा बैठे हैं लेकिन मकर राशी में चीन राशी में बैठे हैं तो कहीना कहीं छोटी संतान को मही का महीना परिशान कर सकता है खासकर अगर आपकी संतान एक वर्ष से लेकर और 17 साल की है तो उनको थोड़ा परिशान करेगा कहीना कहीं पेट समंदी परिशानिया रहेंगी एकागर चित्ता की विद्या में कमी रहेगी विद्या को लेकर संतान और आपके बीच में या करियर को लेकर नोग जोग ज़ादा रहेगी तो ये छोटी संतान के लिए छीन चंदरमा लाबदायक नहीं है साती सात देखा जाए तो जो बड़ी संतान है उनके लिए इस्तती यानि 18 प्लस जो बड़ी संतान है उनके लिए स्थती नॉर्मल है यानि वो अपने काम में बिजी रहेंगे बड़ी संतान पे इसका कोई फेक्ट नहीं है अब बात कर लेते हैं विद्यारती स्टूडेंट के बारे में तो मही का महीना यानि पूरा मही का महीना नॉर्मल फल दाया का रह सकता है साती सात नॉर् बात कर लेते हैं कन्याराशी वाले उनकी नौकरी करते हैं तो पूरा मही का माहीना दो भागों में बढ़ जाता है एक तारिक से लेकर दस मही के बीच में देखा जाये काम में च्छोटी मूटी गल्दिप्श को और ने पढ़ सकते हैं सबकुछ नौर्मल हो जाएगा बैक टू रूटीन हो जाएगा बस यह दस दिन थोड़ा परिशानी वाले नौकरी में हैं अब बात कर लेते हैं करने राशी की दामपत्य जीवन की तो दामपत्य जीवन यानि सब्सक्राइब मंगल राहू और वो दतीनों ग्रह कुंडली मारके बैठे हैं यानि अंगारक दोस्त पूरे मही के महिने में बैठा है तो पहले हम प्रेमी प्रेमी का लव कपल के महिने में बात करेंगे तो मही का महिना बहुत अच्छा नहीं है लव कपल के लिए एक तो आपस में बड़ा वाद विवाद रहेगा और आपके पार्टनर का वाहन य यहां भी अंगारक दोस्त बना हुआ है यहां भी देखा जाए तो बहुत अच्छा फलनी मिलेगा तीन दो बैड न्यूस मिलेंगी पहला देखा जाए तो पार्टनर के आपके परिवार से बड़ा वाद विवाद महीं के महिने में सामने आएगा आपके भाई से आपके पार पार्टनर को बैड न्यूस मिलेगी तो चाहे प्रेमी प्रेमी का हो पती पत्नियों मही का महीना अंगारक दोस्त के कारण अच्छा है ही नहीं अब बात कर लेते हैं करने राशी उनकी जो व्यापार करते हैं जो अपना बिजनिस करते हैं दुकान चलाते तो यहां पर भी अंगारक दोस्त का भरी पूर्ण प्रभाव है यहां पर भी जिया मही का महीना टेंचन बरा रहेगा व्यापारी दुकानदारों का तीन गटना है हो जकती है पहला आपकी डीले कैंसिल होती जाएंगी मही में मैक्सिमम लॉसिस आपको मही में दिखाई देगा दूसरा बि पार दुकानदार के लिए अंगारक दोस्त के कारण मही का महीना संगर्ज कारी रहने वाला है तो मित्रो इस कारी कर्म में बज़तना ही मुझे दिजे जाया जय मता दी